हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत बहुत ही सुंदर लेंटाना प्लांट के साथ। और ये वाइट कलर के फ्लावर देने वाला लेंटाना का प्लांट है। इजीली कटिंग से ग्रो हो जाता है। थोड़ा सा प्लांट इसका लंबा लंबा सा ब्रांच हो गया है तो इसी को आज मैं कट कर रही थी और कट करने के बाद इसको, इसके जो ब्रांच निकल रहे हैं उसको हम कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं वो अपराजिता है डबल पेटल का, इसको भी मैं थोड़ा थोड़ा प्रून करूँगी। और अपराजिता का ग्रोइंग पीरियड अब शुरू होने वाला है फ्रेंड्स। विंटर में थोड़ा सा ये स्लो ग्रोथ करता है। और ये मॉर्निंग ग्लोरी की बेल है इसी में, देखिए इस तरह से फूल फूल खिलते हैं मॉर्निंग ग्लोरी के। और ये आप देख रहे हैं वो हमारा सिंगल पेटल वाला अपराजिता है, जिसको मैंने ग्रो बैग में लगाया हुआ है। दो तीन प्लांट इसके लगे हुए हैं फ्रेंड्स इसमें अपराजिता के। और इसको मैं, इसको भी मैं कट करूँगी। देखिए सीड पॉट बन चुके हैं, फलियाँ लग गई है इसमें और फलियाँ को पूरा मैं हटा दूँगी और ऊपर ऊपर से ब्रांच को भी मैं प्रून कर दूँगी। तो आज यही सारे काम मैं कर रही थी। और देखिए यहाँ से कट करना है, तभी इसमें अच्छे से ग्रोथ होगी और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से होगी फ्रेंड्स। और ये काम ज़रूरी होता है प्लांट्स के ऊपर करना। और आज मैं कुछ प्लांट को रिपोर्ट भी करूँगी और कैसे हम ग्रो बैग में प्लांट लगाएं उसको भी मैं शेयर करूँगी फ्रेंड्स। और ये जो देख रहे हैं वो लड्डू गेंदा का प्लांट है और ये थोड़ा सा ख़राब होने लग गया है। चाहूँ तो मैं इसे और रख सकती हूँ, लेकिन मुझे प्लांटर की ज़रूरत है तो मैं इसको खाली करूँगी, हटाऊँगी इसको। और वैसे भी गेंदा का जो प्लांट होता है वो उसका जो जड़ होता है वो बहुत फैल जाता है। देखिए ये रूट बॉल के साथ ही निकल गया और इसमें दो प्लांट और लगे हुए हैं, आप देख रहे हैं पर्पल हार्ट और स्पाइडर प्लांट। और पर्पल हार्ट तो टूट गया फ्रेंड्स, उसका जो ब्रांच था वो। चलो कोई नहीं, मेरे पास और भी हैं। और देखिए इस तरह से मैंने पूरा निकाल लिया और ये जो स्पाइडर प्लांट है उसको मैं अलग से हैंगिंग प्लांटर में शिफ्ट कर दूंगी। और इसी मिट्टी को मैंने छान लिया है क्योंकि इसमें बहुत अच्छी मात्रा में खाद मिला हुआ है फ्रेंड्स। तो वापस मैं इसी मिट्टी में ही ग्रो करूँगी नए प्लांट को। और अच्छे से छान लेना है। और देखिए ये हमारी अच्छी रिच मिट्टी रेडी है। और देखिए मैं इसी में लगाऊंगी। और ये जो प्लांट आप देख रहे हैं वो हॉली हॉक का प्लांट है और इसको मैंने गुड़िया से मंगाया है। कल वो वापस आई भिलाई से तो दो प्लांट लेके आई है। ये हॉली हॉक, दोनों हॉली हॉक के ही लाई है और ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ का है ये प्लांट। और अभी विंटर का बहुत ही अच्छा प्लांट होता है हॉली हॉक, बहुत सुंदर फूल आते हैं इसमें और लगभग मार्च तक इसमें फ्लावरिंग होती है, मार्च अप्रैल तक। तो देखिए मैंने पुरानी मिट्टी ही डाल दी है। और ये जो देख रहे हैं वो वर्मी कंपोस्ट है। वर्मी कंपोस्ट को मैंने दो मुट्ठी डाल दिया है और ये देख रहे हैं वो बोन मिल है। बोन मिल को भी मैंने दो मुट्ठी मुट्ठी मिला दिया है। अब हम इसको पलट के निकाल देंगे फ्रेंड्स। और काफ़ी हल्की मिट्टी में लगा हुआ प्लांट है तो मैं इसके रूट बॉल को डैमेज नहीं करूँगी। राइस हस्क की मात्रा ज़्यादा है इसमें तो थोड़ा सा ऊपर का पोर्शन ही मैं खोलूँगी और उसके बाद फिर ये मेरी, ये भी मेरी पुरानी ही मिट्टी है जिसको मैंने छान कर सुखा कर रखा हुआ है और रेत मिला हुआ है इस मिट्टी में। तो रेत अलग से मिलाने की मुझे ज़रूरत नहीं है और वापस मैं इसमें डाल दूँगी इसी को, उसके बाद हम वाटरिंग कर देंगे। तो एक प्लांट हमारा रेडी हो चुका है और हॉली हॉक का जो प्लांट होता है वो सीड से बहुत इजीली प्रोपोगेट हो जाता है। पहली बार ही मैंने इसे अपने गार्डन में ऐड किया है फ्रेंड्स। और देखिए ये ये ग्रो बैग में किस तरह से लगाते हैं प्लांट। तो ग्रो बैग में जब भी आप प्लांट लगाए तो ड्रेनेज ड्रेनेज होल जो है उसको अच्छे से रखना है फ्रेंड्स। चारों तरफ़ आप ड्रेनेज होल बना लीजिए और उसके बॉटम में भी आपको ड्रेनेज होल बनाना है अच्छे से। और देखिए मैंने छाना हुआ था जड़ को तो जो जड़ निकला था गेंदा का उसको मैंने नीचे में रख दिया है, नीचे भाग में। उसके बाद हमारी जो मिट्टी है वही है, पुरानी मिट्टी। खाद और रेत पहले से ही मिला है इस मिट्टी में। इसको मैं डाल दूँगी, अच्छे से टैप कर देना है। अब इसको भी लगा देंगे। थोड़ा सा मैं इसमें फिर से डाल रही हूँ वर्मी कंपोस्ट और बोन मिल। बोन मिल बहुत ही अच्छा होता है फ्लावरिंग प्लांट के लिए और वर्मी कंपोस्ट तो बहुत अच्छा होता ही है। और ख़राब पत्ते हैं उसको हटा देना है और निकालना है बस और लगा देना है फ्रेंड्स। तो एक प्लांट को मैंने प्लांटर में लगाया है प्लास्टिक के और एक प्लांट को मैंने ग्रो बैग में लगाया है। तो ग्रो बैग में भी बहुत अच्छे से चल जाते हैं प्लांट, ऐसा कोई इश्यू नहीं रहता। और वर्मी कंपोस्ट बचा था उसको फिर से मैंने डाल दिया है। और देखिए इस तरह से हमने दो प्लांट आज लगा लिए। तो यही सारे काम आज मैं कर रही थी। और आज 18 जनवरी है, मंडे का दिन। और देखिए पानी अच्छे से देना है ड्रेनेज होल के निकलते तक। देखिए कितना खूबसूरत फूल आता है इसमें। बहुत सारे कलर्स वैरायटी में हॉली हॉक के फ्लावर्स मिल जाते हैं। और ये आप प्लांट देख रहे हैं वो लाल बादशाह का प्लांट है, लालसा भी बोलते हैं इसको। और ग्राउंड कवर करने के लिए, हेज बनाने के लिए इस प्लांट को लगाया जाता है। अक्सर गार्डन में आप पार्क में देखे होंगे। मैंने ये जो प्लांट आप देख रहे हैं उसको मैंने पे, पेट्रोल पंप से कट करके लाया था फ्रेंड्स। पेट्रोल पंप में भी लगा होता है ये। इजीली कटिंग से ग्रो हो जाता है। हैंगिंग बास्केट में भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये बहुत दिन से पॉली बैग में ही पड़ा था और देखिए कितना इसमें सीड पॉट भी बन रहे थे, फ्लावर आ रहे थे, तो इसको भी कट करना है। तो यही सारे काम किया आज मैंने।